हमारे यूटू चनल कोमर सेकेडमी पर आप सभी का सवागत है और आज हम लोग गाइज कोशन करेंगे दुबारा से ठीके से पहले भी हमने कोशन सोल किया था और आज हम लोग अगेन सेगेंड कोशन इसका सोल करेंगे यह हमारे सामने बीकॉम फरस्ट यर का स्टेडिक्स का पर है जो मार्च 2008 रख है तो इसका हम लोग कंटीनियू सोलूशन कर रहे हैं पहले हमने फर्स्ट कोशन किया था इस वाले कोशन का आज हम लोग यहां पर यह वाला कोशन सोल करेंगे जिसमें हमें मद्धी का निकालना है मद्धी का मींस यहां पर हमें जो है मेडियन करते हैं देखें सबसे पहले बार बता देता हूं और लिए आपको कि यहां पर कुछ वैले इसके बाद इसकी फ्रिक्रेंसी ठीक है बड़ाई सीम्पल सा कोशन है तो यह सका स्वालूशन आप देख सकते हैं यहां पर कि सबसे पहले हम लोग तीन कोलम बनाएंगे तीन को सबसे कोलम में क्या होगा यह सुरी मधी का निकालनां मीडिय है तो यहां पर हमारे तीन कोलम एंपने रहें से पहला जो कोला में वह आत् mac interval का टेक उसके बाद second question है frequency और third column है cumulative frequency CF का अब यहाँ पर पुरा question हमने no down कर लिया है और इस question के बाद इसका solution यहाँ से start करते हैं सो उसे पहले बनाएंगे CF CF means cumulative frequency cumulative frequency means 3 का 3 आएगा उसके बाद 3 plus 477 plus 613 इस तरह से हम लोग यहाँ पर value add करते जाएंगे value add करने के बाद हमारा cumulative frequency आ जाएगा फिर हम यहाँ पर फॉर्मला लगाएंगे और formula क्या है गाई हमारा एन अपन में 2 जो भी value आएगी तो यहाँ पर हमारा जो n है वो 50 है 50 को डिवाइड करेंगे 2 से 25 वेल्लु आ रही है अब हमें देखना है कि 25 कहा पर आएगा इस 25 में आएगा cf में देखना होता है जो हमारा यहाँ पर cumulative frequency होती है cumulative frequency के अंदर हम लोग check करते है कि जो हमारा cf है cumulative frequency जो median आया है median कौन से वाली cf में आएगा ठीक है कौन से वाली cf के अंदर एक्रिष्ट करेगा तो 25 के अंदर आ रहा है तो यहाँ हमारा जो है अब नाम रखेंगे इनके ठीक है जैसे यह हमारा l1 है यह l2 है और यह हमारा f है और जो हमारी median value थी इससे पहले वाली जो value होगी यह होगी हमारी c ठीक है cf के अंदर 13 ठीक है उसके बाद हम लोग इसमें बड़े वाला formula लगाएंगे दूसरे वाला यह वाला formula है हमारा l1 m is equal to l1 plus l2 minus l1 upon map और m minus c यहाँ यहाँ पर value put up करेंगे और इस तरह से हमारा जो answer आ जाएगा यह आ जाएगा 22.5 ठीक गाइस थैंक्स पर वोचिंग प्लिल लाइक और सब्सक्राइब करें